आपने मुझे कहते हुए कई बार सुना होगा कि हम कैसे लोग गवा करते थे और कैसे हो गए हैं तो हम होते थे ऐसे लोग जी आईए देखिए इस मंदिर को देखकर दो बरट के रहे तो किसी की लिए हवा निकल जाए जैसे हमारी निकल गई थी ये मंदिर बनना शुरुआ था 1848 में 1848 का बनावा मंदिर है ये और इसे बनवाया था एक धरवान सेट ने एक मचल ने जिनका नाम था हूथी सिंग उनकी डेथ पर एक टेंपल कप्लीट नहीं हुआ था इसलिए उसके बाद उनकी वाइफ ने ये कप्लीट किया था लेकिन इसकी खुबसूरती देखते ही बनती है मैं शायद ही ऐसी किसी जगा में आया हूँ जो इतनी खुबसूरत हो एक दम स्टनिंग ब्यूटी जैसे कहते हैं एक दम दिल हिलाने वाली एक दम चौकनना करने वाली खुबसूरती है यहाप आप यह देखी कि उस टाइम में 1848 मे कितने कला कारों ने कितने शिल्प कारों ने टाइम डगाया होगा ऐसी सुन्दर चीज़ बनाने के लिए हर डीटेल जो इसका है ताकि वो जाली है या मतलब जो यह सीडिया है या पे इतनी सुन्दर है आप मतलब कभी भी अगर आओगे तीस थोड़ा आदा गंटा चालिस मिनिट टाइम लेके आईए यहां पे राम से शान्ती से बैठिए और इसका जो है मजा लीजिए ऐसी सुन्दर चीज़ आपको ढूंडने भी मिलना मुश्किल है जी हां यहां पर हर मोड पर खुबसूरती बनती जबरती जाती है इंक्रीज होती रहती है देखिए क्या अंदर मूर्तिया हैं जहां पर सथालों आते हैं पुजा करने के लिए बहुत ही खुबसूरत काम दिवारों पर और ऐसी जगह इस मंदिर में बहुत हैं तो जब आप यहां आएंगे ऐसी एक जगह चुनिए अराम से बैठिए बैठिए साब बैठिए और खुबसूरती का ध्यान करके अध्यन कीजिए उसको देखिए उसको इंजोई कीजिए और यह याद रखिए कि हम ऐसे लोग हुआ करते थे थोड़ी बहुत मैनत करी तो फिर ऐसे लोग बनने का चांस हमारे पास है लेकिन भाई साब काम करना पड़ेगा काफी क्यों वैसे काफी लोग ने क किया है क्योंकि 2003 में जो यह कॉंपाउंट के अंदर ही बार एक बहुत उंचा स्थम्ब है महा स्थम्ब जो बनाया गया था जैसे अपना कीर्थी स्थम्ब है जो चित तोड़ गड़ बिल्कुल उसी डिजाइन पर उससे इंस्पाइर हो के बड़ा बहुत सुन्दर स्थम् जो लोग हैं मतलब वो कहते हैं कि मतलब जरूरी है और आप देखे किसी कल्चर को इन ही चीजों से जज़ करना चाहिए रिलेजन से नहीं साइंस से नहीं पर यह के मत जो आठ है जो क्राफ्ट है पुनाने टाइम पर आप देखिंगे जो भी पुराने कल्चर थे तो सबसे जरूरी में जो पुका पर गिसंद्ध को के आठ आज कल की दुनिया में तो जो है जो पैंकर है जो लॉयर है वो को उनको बड़ा उंचा दर्जा माहसा गाता है और ये सब जो चीजह हैं जो डाइंग आर्ट है इन सब चीजों में जो हमारे पास इंडिया में इतना था इतना हम भूल गए हैं कि मतलब बाकी दुनिया में आप सब मिला के करेंगे तो उतना उन्होंने सीखा भी नहीं अभी जितना हम भूल चुके हैं तो यह है हमारी आप गलोडेयस हिस्ट्री अब आप यस को प्रजरव करके हम इसको अपना गलोडेश सूचर कैसे बना सकते हैं जी आप प्रजर्फ करने की महत्तव अ बेन्स पहराइ किसे हैं तो आप Chapel से मंदिर आएंगे एमदा बाद में तो आपको दिखेंगी यह खूब स आईएगा शांती बहुत है जगा बहुत ही खुबसूरत है और बड़े ही प्यार से बड़े ही इत्मिनान से बनाई गई है तो अब मैं शायद और मुझे कुछ नहीं कहा ना मैं बैठकी मस्त देखना चाहता हूं तेरे कोई लास्ट रेट तो बोल दें सिरफ देखिए आईएगा झाल झाल झाल